आज CPIM पार्टी जिल्ला समीती से एक मेमोरेंडम हमने सब्मिट कर रहे हैं जिल्ला दीकारी त्रू गौवर्मेंट को मानने मुख्य मंतरी और जो इंचार्ज मिनिस्टर है हमने मेमोरेंडम सब्मिट कर रहे हैं हम आग्रा कर रहे हैं कि यह जो सुखा पड़ा है ठीक है हम इसका स्वागत करते हैं कि इस सरकार पूरा गुलबर्गा जिला सुखा एलान किया है पूरा सुखा पड़ा है मगर हमने कहते हैं सुखा पड़ा और गौर्णमेंट में डिकलेर किया बस प्रॉब्लम सौल हुआ ये बात नहीं है ये हमें मालूम है जब भी सुखा पड़ता है लोग संकट में पड़ते हैं उस समय कई लोग बहुत खुश रहते हैं वो सुखा प सबी लोग बहुत खुशी में रहते क्यों क्योंकि जब भी कामगारी लेते हैं उसका फाइदा 72-80% जो मीडल के लोग है जो बड़े बड़े लोग है उनके जेब भर जाता है जो गरीब लोग है जो लेबर है जो किसान है जो अग्रिकल्चर वर्कर्स है जो माहिला है दलित ह स्लम एरिया में जिंदगी करते है उन लोगों के हाथ में पैसा नहीं आता है इनके नाम से जो पैकेज आता है जो पैसा आता है वो पैसा 72-80% जेब भरता है उनके उपर जो भी लोग है वो बांड लेते है इसलिए हम कहते है इस सूखे पड़ेसो दिन में इस गाट का दिन में आप ऐसा कामगारी ले लो कि ताकि हमारे जो गरीब लोगों के जेब में पैसा आना, वो थोड़ा पेट बर खाना, वो कभी माइगरेट होके कहीं दूसरा बामबे पुने जैसा बड़े बड़े शहर नहीं जाना, यहीं उनको काम मिलना, तो इसके लिए हमने मेंशन करें एक है, देहान्त में मनरेगा है, ग्रामी नुद्योखात्री एक्ट है, वो 200 दिन बड़ाओ, एडली सुखा दिन में तो बड़ाओ, और जब भी लोग काम के लिए जाते हैं पंचायत को रिसीवर देना, कोई एक भी ऐसा ग्राम पंचायत नहीं है, हम सवाल करते हैं, यह क कोई रिसीवर नहीं देते हैं, हम आग्रा करते हैं, रिसीवर देना, यहन MMS, जो उनका नैशनल मोबाइल मोनिटरिंग सिस्टम है, हमारे लोगों को ज्यादा समय काम करना और वहां बैटना, उनका दिन भर पूरा गलत इस्तमाल करना, यह गवर्मेंट का है, सेंट्रल कड़ी विरोध कर रहे हैं, वो बंद करो, और 700, 700 रुपिया दिन में उनको पैसा दे दो, वही काम आप सिटी में भी ले लो, एक्ट करते समय देर हो जाएगा, तो पैकेज तो करो, जैसा पहला लेफ्ट गवर्मेंट त्रिपुरा में अगरतला मॉडल का एक है हमारे सामन उस मॉडल से काम करो, कि गुलबरगा जैसा शहर, आलनम, अबजलपूर जैसा शहर में लोग काम ले सके, तो ऐसा बहुत सारे मुद्दा हमने रखे हैं, हम इसके साथ जो हमारे किसान लोग करजा लिया है बैंक से, वो मनना करो, जैसा आप आदानी अंबानिका कर रहे हैं, करोडो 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 रुपिया, हम कहते हैं किसान तो आपके दूसरे माह हैं, आपका पेड़ बर रहे हैं, उनका करजा आप मनना करो, जो हमारे महिला स्त्री शक्ति स्वसाई संक्य महिला है, वो करजा लिया है, वो मनना करो, और हमारे जो स्टुडेंट से, उनका जो फी कि करनाटक के जो बीजेपी बीजेपी पार्टी है इससे पहला उनका सत्ता था बीजेपी पार्टी है एक दिन भी ओ लोग कि करनाटक के लोग इतना सुखा दिन में भूके पड़ रहे इसके बारे में बात नहीं करें एक बात तक नहीं करें कि उसके बजाए उनके जो एजे लिए सीट बाड़ते समय तो इन्हों एक्स्पोज हो जाते हैं इसलिए उन्होंने उनका येजेंटर के हैं अंदर अगर वो पकड़े गए तो हमारे पाल्टे का नई है हमारे संक्या नई है अगर नई पकड़े गए कि उनके थुरू इन्होंने पैसा उन्हों लेने का एक ब बाइसा बाटने में कि उनके जो कमुनल टेंडेंसी बढ़ाने में उन्हों वेस्त है हम इसका कड़ी विरोद करें तो हमारे दिमांड तो अभी मैंने बता दी है कि मंद्रेगा सीटी का भी ले लो और हमारे किसान और श्रमीक लोगे जो भी करजा लिया है बैंक से ओमना करो माफिक करो और हमारे स्वासाई संग के लोग उनके संग में भी उन्होंने लिये है वो भी आप माफिक करो आपके जिम्मेदारी बनती है हमारे स्टुडेंट्स है वो पैसा नहीं भर सकते है कि वो मतलब फीज नहीं भर सकते है वो आप फीज भरो और हमारे जो कामगार लो इनको पैसा मिलना है, इनके नाम से उनुप पेट भर लेने का जो कामगारी है वो गलत है, इसलिए हम कहते हैं, आप सुखा तो डिकलेर करें हैं, ये तो ड्राट का फुल डिस्टिक करें हैं, मगर इसके साथ साथ कौन-कौन सा काम आप लेते हैं, कैसा हमारे गरीब लोग को आप क्या है रक्षा करते हैं ये भी बताना पड़ेगा सिर्फ आप डिकलेर करके ऊपर के लोग पोरा पेट भरने में ऐसा वेस्त हो गए तो पहला गवर्मेंट का आपका कोई वेत्यास नहीं रहता आइसा मत करो लोग आपके ऊपर विश्वास रखे हैं आप विश्वास को और उनका आज का उनका स्टेप भी है ना की सौफ्ट कमुनलिजम के तरफ उनका स्टेप से जैसा पुनीत के रहले को छोड़े है जैसा चैत्रा के इश्यू में सिर्फ चैत्रा के देखते है वह ऐसा नहीं है बहुत बड़ा स्कैंडल है बहुत बड़ा कमुनल का ये है और करनाटक में कमुनल का, ये दंगा फसाल करने का, उनका साज़ीश है इस सब के बारे में कॉंग्रेस, गवर्मेंट, अगर क्या है, मुर्दु हिंदुत्व कहते हम, वो अईसा अगर करें, तो ये गलत होती है, कॉंग्रेस को भी मतलब सत्ता को भी, और पेट के अंदर अगर भूख आ गया तो आग बन जाएगा वो, अगर आप लोगों को वो खा जाएगा, वो जलाएगा वो भूख का आग, इसलिए यह समझ लेना बहुत जुरूरी है, CPM Party हम अगरा करते हैं, हम जितना डिमांड रखे हैं, आप उसका पुरा करें,